जब बात आती है घर बनवाने की तो उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूम आ जाती है, जो कि है आपके घर का किचन। इस किचन की रिक्वायरमेंट अलग अलग होती है, यानी कि आपके kitchen room में आपका kitchen counter आता है, आपकी किचन रैक होती है। अब इन सभी चीजों के तरफ आपको खास करके ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि अगर आप सही तरीके से किचन बनाते हो तो ऐसा किचन बहुत ही फंक्शनल होता है, जिसका इस्तेमाल करते समय आपको कोई भी दिक्कत नहीं होती है, आपका काम भी तेजी के साथ कंप्लीट हो पाता है, आपको हमेशा फ्रेश महसूस होता है। और वहीं पर दूसरी तरफ जब हम किचन बनाते समय कुछ गलतियां कर देते हैं तो उनकी वजह से kitchen room में हमें हमेशा बहुत सारी दिक्कतों का सामना तो करना पड़ता है, साथ में हमें बहुत ही अनकंफर्टेबल महसूस होता है, kitchen room में काम करने का भी मन नहीं लगता है। तो आज के इस वीडियो में हम ऐसी गलतियों के बारे में देखेंगे जो कि आपको किचन बनवाते समय बिल्कुल भी नहीं करनी है। अगर आप इन बातों का ध्यान रखोगे तो एक सही तरीके से किचन आप अपने घर के लिए बना पाओगे। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो सबसे पहला पॉइंट आ जाता है जो कि है kitchen counter के रिलेटेड। आपके घर का जो kitchen counter होता है उसके नीचे की जो फर्श होती है, बहुत सारे लोग उसकी लेवल और आपके किचन की फर्श की लेवल एक समान रख देते हैं। तो इसका नुकसान ये होता है कि जब भी आप फर्श को धोते हैं ऐसे समय में kitchen counter के नीचे पानी चला जाता है और उसे क्लीन करना बहुत ही डिफिकल्ट हो जाता है, या फिर कोई धूल कचरा जो है वो आसानी के साथ आपकी kitchen counter के नीचे चला जाता है, जिसे आगे चल के क्लीनिंग करने में दिक्कत हो सकती है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आपका जो kitchen counter है उसके नीचे जो फर्श आप लगाने वाले हो उसे आपको रेगुलर फ्लोरिंग लेवल से थोड़ा सा ऊंचाई पे रख लेना चाहिए। अब जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, यहाँ पर किचन की जो फ्लोरिंग है उसकी लेवल और kitchen counter के नीचे की जो फ्लोरिंग लेवल है वो एक समान है। तो ऐसा आपको नहीं करना है। वहीं पर आप जब इस दूसरे किचन को देखते हो तो यहाँ पर जो किचन की फ्लोरिंग लेवल है उससे kitchen counter के नीचे की जो फ्लोरिंग है वो आपको थोड़ी सी ऊंचाई पे दिखाई दे रही होगी। तो kitchen counter के नीचे जो फ्लोरिंग आप लगाने वाले हो उसे आपको कम से कम 10 एम एम तक ऊंचाई पे रख लेना चाहिए रेगुलर फ्लोरिंग के लेवल से। अगर आप चाहो तो इस हाइट को आप 2 इंच तक भी बढ़ा सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट मिस्टेक के बारे में जो कि है पार्टीशन के रिलेटेड। जब हम kitchen counter बनाते हैं तो उसे मजबूती के साथ खड़ा करने के लिए हम वहां पर पार्टीशन का इस्तेमाल करते हैं, जिसके ऊपर हमारा kitchen counter जो है वो सही तरीके से बैलेंस कर पाए। अब यहाँ पर लोग गलती ये करते हैं कि इन पार्टीशन को बनाने के लिए वो ईंटों का इस्तेमाल करते हैं। जब kitchen counter के पार्टीशन के लिए आप ईंटों का इस्तेमाल करते हो तो इसका नुकसान ये होता है कि आपको बहुत ही कम जगह मिल पाती है, क्योंकि इनकी मोटाई ज्यादा होती है। तो यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, किचन पार्टीशन के लिए खास करके आप ग्रेनाइट पत्थर हो, मार्बल हो या फिर कड़प्पा पत्थर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ईंटों की तुलना में इनकी थिकनेस कम होती है, जिस वजह से आपको अंदर ज्यादा जगह मिल पाती है। और जब भी आप इन वर्टिकल सपोर्ट को खड़ा करते हो तो आपको ये जरूर ध्यान में रखना चाहिए कि इनके बीच में आपको कोई भी शेल्फ नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि कुछ हॉरिजॉन्टल पीस जैसा कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, इस तरह के पीस जो है वो सामान रखने के लिए लगाए जाते हैं। पर इनका नुकसान यह होता है कि अगर आपको kitchen trolley बनवानी है तो आपको इन पीसेस को निकालना पड़ सकता है।
तो इसी वजह से शुरुआती वक्त में सिर्फ वर्टिकल सपोर्ट को रखिए, जिससे कि आगे चल के जब आप kitchen trolley बनाओगे तो आपको ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। अब बात करते हैं kitchen counter टॉप के बारे में। तो यहाँ पर लोग kitchen counter टॉप सिलेक्ट करते समय बहुत बड़ी गलती कर देते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं, जब हम किचन का इस्तेमाल करते हैं तो वहां पर एसिडिक फूड या फिर हीट ऐसी चीजों का सामना आपके kitchen counter टॉप को करना पड़ता है। तो इसीलिए आपको kitchen counter टॉप सिलेक्ट करते समय इन बातों की तरफ ध्यान देना पड़ता है। बेसिकली kitchen counter टॉप के लिए तीन ऑप्शंस हमारे सामने होते हैं। पहला जो कि है ग्रेनाइट, दूसरा मार्बल और तीसरा जो कि है क्वार्ट्ज। इनमें से मार्बल को आपको आपके kitchen counter टॉप के लिए सिलेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि एसिडिक फूड हो, स्क्रैच हो, ऐसी चीजों का इसके ऊपर जल्दी असर पड़ता है। इसी वजह से आप जो है क्वार्ट्ज की तरफ जा सकते हो या फिर ग्रेनाइट की तरफ जा सकते हो। इनमें से क्वार्ट्ज जो है वो इतना अच्छा हीट रेजिस्टेंट नहीं होता है जितना कि आपका ग्रेनाइट होता है। साथ में ये जो क्वार्ट्ज है इसका कॉस्ट भी ज्यादा होता है। तो अगर आप अच्छे क्वालिटी का kitchen counter टॉप चाहते हो तो आप ग्रेनाइट जैसे ऑप्शन की तरफ जा सकते हो, जो कि एक अच्छा हीट रेजिस्टेंट है, स्क्रैच का इसके ऊपर जल्दी असर नहीं होता है, एसिडिक फूड का भी इसके ऊपर जल्दी असर नहीं होता है। इसी वजह से ग्रेनाइट आपके kitchen counter टॉप के लिए एक बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। अब बात करते हैं स्लोप के बारे में। तो जब भी आप kitchen counter बनाने वाले हैं तो उसका हल्का सा स्लोप आपको जो है सिंक के तरफ देना चाहिए। इसका फायदा यह होता है कि जब भी आप किचन को क्लीन करते हो या फिर किचन के ऊपर कोई पानी गिर जाता है तो वो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे करके आपके सिंक के तरफ बहता जाता है। तो इसी वजह से kitchen counter का हल्का सा स्लोप आपको किचन सिंक के तरफ देना चाहिए। अब यहाँ पर सिंक के बारे में आपको एक चीज के तरफ ध्यान देना चाहिए कि दो टाइप के सिंक आते हैं। पहला जो कि होता है अंडर माउंट और दूसरा जो कि होता है ओवर माउंट। अगर आप ओवर माउंट किचन सिंक लगाते हो जिसकी की कॉलर आपके kitchen counter टॉप के ऊपर आती है कुछ इस तरह से, जैसे कि आप अगले वीडियो में देख सकते हो, तो जब भी आपका पानी बह के आपके सिंक के तरफ आ जाएगा तो उस कॉलर की वजह से वो पानी जो है वो नीचे के तरफ नहीं जा पाएगा। तो इसीलिए आपको अंडर माउंट किचन सिंक लगाना है जिससे कि पानी आसानी के साथ उस किचन सिंक के अंदर जा सके। इसके बाद नेक्स्ट मिस्टेक के बारे में बात करते हैं जो कि है फेशा पट्टी के रिलेटेड। जैसा कि आप इस अगले किचन प्लेटफॉर्म को देख सकते हो, यहाँ पर आपको किचन प्लेटफॉर्म के आगे कोई भी चीज दिखाई नहीं देगी, एकदम सपाट और प्लेन सरफेस है। अब इसका नुकसान यह होता है कि जब भी पानी आपके kitchen counter टॉप के ऊपर गिरेगा तो वो बाहर की तरफ आ सकता है, जिसकी वजह से फिसलन भरा सरफेस हो जाता है, जिसके ऊपर से गिरने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। अब इस चीज से बचने के लिए क्या किया जाता है, तो यहाँ पर इस तरह की एक फेशा पट्टी आपके kitchen counter टॉप के आगे लगा दी जाती है, जिसकी वजह से पानी जो है वो बाहर नहीं आ पाता और आपका kitchen counter भी दिखने में अच्छा दिखाई देता है। इसके बाद अगली मिस्टेक लोग ये करते हैं कि जब भी वो kitchen counter टॉप के ऊपर टाइल लगाते हैं तो उन्हें आधा अधूरा लगाते हैं, यानी कि सिर्फ सात फीट हाइट तक ही kitchen counter टॉप के ऊपर टाइल्स को लगाते हैं। अब इसका नुकसान ये होता है कि बाकी बची जो जगह होती है वहां पर आपके तेल के चिपचिपे दाग जो है वो जाकर जमा हो जाते हैं। और जब कलर के ऊपर इस तरह के दाग जमा होते हैं तो उन्हें क्लीनिंग करना डिफिकल्ट हो जाता है। अगर आप वहां पर टाइल लगा देते हो तो आपको क्लीनिंग में ज्यादा दिक्कत नहीं होगी। तो इसीलिए जब भी आप kitchen counter टॉप के ऊपर टाइल लगाने वाले हो तो आपको पूरी टाइल जो है उन्हें लगा लेना है, जिससे कि आगे चल के दिक्कत ना हो। और जब भी आप किचन की वॉल टाइल सिलेक्ट करने वाले हो तो वहां पर आपको दो चीजों की तरफ ध्यान देना जरूरी होता है। सबसे पहली चीज, जो किचन की वॉल टाइल होंगी उनके ऊपर इस तरह के ग्रूव नहीं होने चाहिए जिनके ऊपर जाकर जल्दी धूल या फिर तेल के दाग जो है वो जाकर जमा हो जाए। इस तरह की टाइल को आपको बार-बार क्लीन करना पड़ता है, इसी वजह से प्लेन टाइल लेने की कोशिश कीजिए। उसके बाद में जो टाइल आप लेने वाले हो उसमें आपको दो टाइप मिलते हैं, पहला जो कि होता है ग्लॉसी फिनिश और दूसरा जो कि होता है मैट फिनिश। इन दोनों में से ग्लॉसी फिनिश टाइल को क्लीन करना आसान होता है, वहीं पर जो मैट फिनिश टाइल होती है उसे क्लीनिंग करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट मिस्टेक के बारे में। अगर आप ये मिस्टेक कर देते हो तो हमेशा किचन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करते समय आपको कमर में दर्द हो सकता है और वो गलती आ जाती है किचन प्लेटफॉर्म के हाइट के रिलेटेड। देखिए दोस्तों, जब भी किचन प्लेटफॉर्म की हाइट की बात आती है तो स्टैंडर्ड हाइट जो है वो 33 इंच तक कंसिडर की जाती है, यानी कि फर्स्ट लेवल से लेके किचन का जो टॉप है वो 33 इंच तक रखा जाता है, जिससे कि आपको किचन प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करने में आसानी हो। पर आप क्या कर सकते हो, 31 इंचेस से लेके 33 इंच के बीच में आप अपने कंफर्ट के अनुसार हाइट को रख सकते हो। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, जो कि है वेंटिलेशन। किचन में प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन होना जरूरी होता है, क्योंकि किचन में अलग-अलग प्रकार की गैसेस बनती है, तो इसी वजह से अच्छे तरीके का वेंटिलेशन आपके kitchen room में होना चाहिए। अब यहाँ पर आपके सामने चिमनी और एग्जॉस्ट जैसे ऑप्शन होते हैं, पर आपको विंडो के तरफ भी खास करके ध्यान देना चाहिए। अगर पॉसिबल है तो आपके kitchen room में कम से कम दो विंडोज होनी चाहिए। इनमें से जो किचन प्लेटफॉर्म के आगे जो विंडो बनाई जाती है ये थोड़ी सी अलग प्रकार से बनाई जाती है। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, इसकी विड्थ ज्यादा है पर इसकी हाइट कम है। इसके पीछे कारण यह होता है कि किचन प्लेटफॉर्म के ऊपर होने के कारण इससे जो हवा अंदर के तरफ आएगी, इसके वजह से आपका गैस जो है वो बुझ सकता है। इसीलिए आपका जो किचन प्लेटफॉर्म है उससे इसकी हाइट जो है वो कम से कम एक फीट तक ऊपर होनी चाहिए। अब नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है जो कि है किचन के डायरेक्शन के रिलेटेड। आपका किचन जो है वो साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर होता है तो वो अच्छा माना जाता है, यानी कि आग्नेय कोण में आपका किचन होना चाहिए। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट के बारे में, जो कि है किचन के स्टोरेज के रिलेटेड। यहाँ पर आपको काम में आती है इस तरह की किचन की रैक। अब इन किचन रैक में अगर आप ध्यानपूर्वक देखोगे तो आपको ये दिखाई दे रहा होगा कि जो नीचे के वाले कंपार्टमेंट है वो थोड़े से बड़े हैं और ऊपर वाले जो है वो थोड़े से छोटे साइज में है। इसके पीछे कारण ये होता है कि जो बड़े और हेवी बर्तन होते हैं वो नीचे के सेक्शन में आ जाते हैं और जो छोटे और हल्के डिब्बे होते हैं वो ऊपर के तरफ आते हैं। इस तरह से अगर आप किचन रैक की बनावट करते हो तो इससे आपको चीजें निकालने में और रखने में आसानी होगी। तो ये कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिनका कि आपको जरूर किचन बनाते समय ध्यान रखना चाहिए। तो अगर आपके किचन रिलेटेड कोई और सवाल है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।